Hello friends, welcome to our channel. तो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं dax के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फंक्शन DISTINCT function के बारे में। हम समझेंगे DISTINCT function होता क्या है, कैसे काम करता है, इसके कुछ प्रैक्टिकल Scenarios को भी देखेंगे हम थ्रू डेमो कि हम किस तरीके से डिस्टिंक्ट को यूज कर सकते हैं हम डिफरेंट Scenarios में। तो सीधे चलते हैं अपने टॉपिक की ओर, DISTINCT function. ओके, तो अगर हम अपने DISTINCT function की अगर बात करते हैं तो DISTINCT function एक टेबल फंक्शन होता है। बेसिकली ये टेबल को रिटर्न कर रहा है। अब दोस्तों वो जो टेबल होगी वो सिंगल कॉलम टेबल भी हो सकती है और उस टेबल में मल्टीपल कॉलम्स भी हो सकते हैं। वो डिपेंड करेगा कि क्या आर्ग्यूमेंट हम इस DISTINCT function में पास कर रहे हैं। अगर हम बात करते हैं डिस्टिंक्ट की, अगर अगर हम DISTINCT function में सिंगल कॉलम पास कर रहे हैं, जैसे यहाँ पे अगर मैं सिंगल किसी टेबल का कॉलम पास कर देता हूँ तो क्या होगा, ये रिटर्न करेगा एक सिंगल कॉलम टेबल, क्योंकि हमने सिंगल कॉलम पास किया है तो सिंगल कॉलम टेबल ही रिटर्न कर देगा। पर समझने वाली बात यह है कि ये जो सिंगल कॉलम होगा उसके अंदर यूनिक वैल्यूज होंगी। कहने का मतलब है अगर मैं यहाँ पे अपने डेटा व्यू में जाऊँ और अपनी सेल्स डेटा टेबल को देखूँ तो ये क्या करेगा, मान लीजिए मैंने प्रोडक्ट आईडी को इसके अंदर पास कर दिया DISTINCT function में, तो ये क्या करेगा, ये केवल यूनिक प्रोडक्ट आईडीज को ही रिटर्न कर देगा। कहने का मतलब है ये केवल फाइव वैल्यूज को रिटर्न करेगा, ये इतनी सारी जो डुप्लीकेट वैल्यूज हैं मेरी फैक्ट टेबल में उनको रिटर्न नहीं करेगा। पहला केस, यानी अगर हम कॉलम को पास कर रहे हैं। सिमिलरली अगर मैं कॉलम में कस्टमर आईडी पास कर दूँगा तो ये केवल 19 डिस्टिंक्ट वैल्यूज रिटर्न करेगा, ये सारी जो वैल्यूज हैं जो रिपीट हो रही है उनको हटा देगा। पहला सिनेरियो। अब अगर हम बात करते हैं, अगर इसमें हम पास करते हैं कॉलम की बजाय हम अपने टेबल को पास करते हैं, तो जब टेबल एक्सप्रेशन या टेबल को हम इसमें पास करेंगे तो ये क्या करेगा, ये यूनिक कॉम्बिनेशन ऑफ वैल्यूज को रिटर्न करेगा। वो भी देख लेते हैं अपने डेटा व्यू में जाके। तो फ्रेंड्स ये करेगा क्या, जब हम बात कर रहे हैं टेबल एक्सप्रेशन पास कर रहे हैं तो ये करेगा क्या, ये यूनिक कॉम्बिनेशन को आइडेंटिफाई करने की कोशिश करेगा। अब ये यूनिक कॉम्बिनेशन क्या चीज़ है फ्रेंड्स, यूनिक कॉम्बिनेशन क्या है कि कस्टमर आईडी, डेट की, product ID, sales quantity, sales amount, ये जो हमारे फाइव कॉलम्स हैं इनकी यूनिक कॉम्बिनेशन होना चाहिए। यानी ये जो हमारी फर्स्ट रो है ऐसी similar row with all these values दोबारा नहीं आनी चाहिए। अगर हमारे इस DISTINCT function को दिखेगा कि भाई ऐसी कोई रो जिसके अंदर यही वैल्यूज है, एग्जैक्टली यही ऐसी ही वैल्यूज हैं सेम, तो ये क्या करेगा, उस रो को रिटर्न नहीं करेगा क्योंकि ऐसी रो उसने पहले आइडेंटिफाई कर ली है। तो यही एक बेसिकली DISTINCT function का यूसेज होता है कि ये यूनिक कॉम्बिनेशन को आइडेंटिफाई करता है, और अगर कोई डुप्लीकेट रोज हैं, कहने का मतलब अगर ऐसी ही सेम रो उसे नीचे मिलेगी तो ये उसको एलिमिनेट कर देगा, उसको रिटर्न नहीं करेगा, ये केवल उसके फर्स्ट रेफरेंस को ही, फर्स्ट इंस्टेंस को ही सॉरी रिटर्न करता है। तो that is that is our that is our distinct function when we are passing, जब हम पास कर रहे हैं अपने टेबल एक्सप्रेशन को। तो अब हम कुछ डेमोज देख लेते हैं और समझते हैं इस फंक्शन को थ्रू प्रैक्टिकल एग्जांपल्स।
फ्रेंड्स, तो अब हम अपनी डेमो एक्सरसाइजेस को शुरू कर सकते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पे अपने रिपोर्ट व्यू में जाके यहाँ पे सबसे पहले मैं एक सिनेरियो जो बताने वाला हूँ आपको, उसके अंदर मैं DISTINCT function के अंदर एक कॉलम को पास करूँगा किसी टेबल के। तो हम डेटा मॉडल को डिस्कस कर लेते हैं, एक यूजुअल प्रैक्टिस है हमारी। तो अगर हम अपने डेटा मॉडल को देखते हैं तो सेंटर में मैंने सेल्स डेटा टेबल ली है जो एक फैक्ट टेबल का काम कर रही है। इसके अलावा मैंने यहाँ पे प्रोडक्ट लुकअप, कस्टमर लुकअप और डेट लुकअप, तीन लुकअप टेबल या डायमेंशन टेबल्स ली हैं जो मेरी सेंटर फैक्ट टेबल से वन टू मैनी रिलेशनशिप के थ्रू अटैच्ड है। इसके अलावा मैंने मेजर्स टेबल भी ली है जो मेरे बेसिकली डेटा मॉडल को बेटर ऑर्गेनाइज करती है। अब आते हैं हम अपने रिपोर्ट व्यू में और मैं सेलेक्ट करूंगा मेजर्स टेबल को। जब मैं मेजर्स टेबल को सेलेक्ट करता हूं तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देखते हैं एक न्यू टेबल का ऑप्शन। अब अगर इस ऑप्शन को देखें तो यहाँ पे कह रहा है write a DAX expression to create a new table. तो जैसे हमने बात की थी डिस्टिंक्ट एक टेबल फंक्शन है, तो मैं यहाँ पे क्या करने वाला हूँ, मैं इस ऑप्शन को सेलेक्ट करूंगा और एक टेबल क्रिएट करूंगा through our DAX basically expression. तो यहाँ पे मैं इसको क्लिक करूंगा। ओके, इसको हम विंडो को बड़ा कर लेंगे थोड़ा सा और फॉन्ट साइज भी हम इंक्रीज कर लेंगे यहाँ पे। ओके, तो अभी के, के लिए मैं DISTINCT function का आ, आपको फर्स्ट आर्ग्यूमेंट DISTINCT function में हम मैं कॉलम नेम को एज एन आर्ग्यूमेंट पास करने वाला हूँ। तो मैं यहाँ पे डिस्टिंक्ट लिख लूंगा और यहाँ पे कॉलम का क्योंकि मैं डेमो देने वाला हूँ तो मैं कॉलम को डेमो लिख के यहाँ पे आ जाऊँगा। के बाद मैं नीचे यहाँ पे क्लिक कर लेंगे और इसमें मैं ले लूँगा यहाँ पे अपना DISTINCT function. DISTINCT function मैंने यहाँ ले लिया है। तो आप देख सकते हैं returns a one column table that contains the distinct unique values in a column. तो अभी के सिनेरियो में क्योंकि मैं कॉलम पास करने वाला हूं तो ये क्या करेगा, वन कॉलम टेबल को रिटर्न करेगा that contains the distinct unique values. ठीक है, अभी फिर मैं क्या करूंगा, यहाँ पे कॉलम नेम दे दूंगा। मैं अपनी सेल्स डेटा जो मेरी एक फैक्ट टेबल है जहाँ पे मेरे को डुप्लीकेट वैल्यूज मिलती हैं अपने कॉलम की, तो यहाँ पे मैं इसको सेलेक्ट करूंगा बेसिकली और इसके अंदर मैं अभी के लिए let suppose product ID column ले लूंगा और इसको मैं क्लोज कर दूंगा। तो मैं ओके कर दूंगा यहाँ पे। ओके, तो जैसे ही मैं ओके करूंगा तो अब आप यहाँ देख सकते हैं डिस्टिंक्ट कॉलम एक डेमो करके यहाँ पे मेरी एक टेबल बन के आ गई है। मैं अपनी डेटा व्यू में जाऊंगा और इसको देखूंगा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरे पास ये फाइव डिस्टिंक्ट वैल्यूज यहाँ पे आ चुकी हैं। इस एक पर्टिकुलर कॉलम आया है, उस कॉलम के अंदर पांच डिस्टिंक्ट वैल्यूज आई हैं। यानी इस DISTINCT function ने क्या किया, जब इसमें हमने कॉलम को एज एन आर्ग्यूमेंट पास किया तो इसने एक सिंगल कॉलम टेबल को रिटर्न कर दिया। सिंगल कॉलम है, प्रोडक्ट आईडी सिंगल कॉलम है, यहाँ पे इस टेबल को रिटर्न किया विद यूनिक वैल्यू। ये सारी यूनिक वैल्यूज हैं। अब हम अपनी मेन टेबल जिसमें से हमने निकाली है वैल्यूज उसमें भी जाके देख लेते हैं क्या पांच ही डिस्टिंक्ट वैल्यूज थी वहाँ पे। तो इसके लिए मैं अपनी सेल्स डेटा टेबल को क्लिक करूंगा।
और प्रोडक्ट आईडी को देखूँगा। नीचे जाके हम अगर देखें यहाँ पे मेरी पाँच ही डिस्टिंक्ट वैल्यूज़ यहाँ पे दिखा रहा है और वही डिस्टिंक्ट वैल्यूज़ हमने यहाँ पे कैप्चर कर ली हैं। तो ये हमारी पाँच डिस्टिंक्ट वैल्यूज़ बेसिकली रिटर्न हो चुकी है। तो अब मैं क्या करने वाला हूँ, अब मैं एक टेबल एक्सप्रेशन जो हमारा अगर हम देखें एक, या तो हम कॉलम को एज एन आर्ग्यूमेंट पास कर सकते हैं या टेबल एक्सप्रेशन को, तो मैं टेबल एक्सप्रेशन यहाँ पे पास करने वाला हूँ। तो टेबल एक्सप्रेशन के अंदर मैं क्या करूँगा, सिंपल यहाँ पे इसी को कॉपी कर लेंगे हम और दोबारा से मेजर दोबारा से हम न्यू टेबल को क्लिक करेंगे और इसको कॉपी पेस्ट कर देंगे। अब मुझे यहाँ क्या करना है, यहाँ पे मैं रादर देन कॉलम लेने के, क्योंकि अब ये सिनेरियो टेबल का है, मैं पूरी सेल्स डेटा टेबल को ही यहाँ ले लेने वाला हूँ। तो यहाँ पे मैं इसको कॉलम को हटा दूँगा, पूरी एंटायर सेल्स डेटा टेबल मैं लेने वाला हूँ और ये कॉलम डेमो की जगह मेरा पूरा यहाँ पे डिस्टिंक्ट आ जाएगा। ओके ओके, तो ये मेरी डिस्टिंक्ट जो थी वो पूरी सेल्स डेटा टेबल जो हमारी कंप्लीट जो सेल्स डेटा टेबल है, मैंने उसके ऊपर DISTINCT function को अप्लाई किया है। तो अब इस फंक्शन ने क्या किया है फ्रेंड्स, इस फंक्शन ने मेरे को यूनिक कॉम्बिनेशन ऑफ वैल्यूज, यानी ये जो पूरी रो है, ऐसी कोई डुप्लीकेट रोज यहाँ पे नीचे नहीं दिख रही होगी, ये मेक श्योर करता है DISTINCT function. यानी ये कंप्लीट रो जो मेरी, जैसे यहाँ फर्स्ट रो देख रहे हैं, ऐसी रो नीचे नहीं होगी, सेकंड रो है, ऐसी कोई डुप्लीकेट रो इसने रिटर्न नहीं की होगी। बेसिकली डी डुप्लीकेट कर दिया है हमारी सेल्स डेटा टेबल को। तो यही पर्पस होता है DISTINCT function का। DISTINCT function क्या करता है, डी डुप्लीकेट कर देता है, यानी कोई डुप्लीकेट वैल्यूज यहाँ पे नहीं होंगी। इस जो हमने डिस्टिंक्ट टेबल जो डेमो ये हमने टेबल बनाई है, इसके अंदर कोई डुप्लीकेट वैल्यूज नहीं होने वाली। अब हम ये मेक श्योर कैसे करेंगे, इसके लिए मैं दोस्तों दो मेजर्स बनाऊँगा और उसके थ्रू आपको बताऊँगा कि डुप्लीकेट वैल्यूज हटी हैं या नहीं। इसके लिए फ्रेंड्स सबसे पहले हम रिपोर्ट व्यू में जाएँगे दोबारा से और हम अपनी मेजर्स टेबल को क्लिक करेंगे। यहाँ पे अभी मैं दो मेजर्स बनाने वाला हूँ जिसके थ्रू आप मेक श्योर कर सकते हैं कि हमारी टेबल में डुप्लीकेट वैल्यूज थी, अगर थी तो क्या हमारे डिस्टिंक्ट ने उन डुप्लीकेट वैल्यूज को या डुप्लीकेट रोज को रिमूव कर दिया है। अगर कर दिया है तो वो भी देख लेते हैं। मैं क्या करूँगा, ये न्यू मेजर लिखूँगा। सबसे पहले मैं यहाँ पे क्या करूँगा, काउंट करूँगा रोज को from sales data table. Okay, और मैं नीचे जाके यहाँ पे काउंट रोज ले लूँगा। यहाँ पे इसमें मेरे को टेबल पास करनी है और अभी के लिए मैं सेल्स डेटा टेबल यहाँ पास कर दूँगा। ओके कर देंगे हम इसे। इसी तरीके से मैं एक और मेजर बना लूँगा, पर उसके अंदर मैं अपनी जो नई टेबल मैंने बनाई है, बेसिकली यहाँ पे आप देख सकते हैं डिस्टिंक्ट टेबल डेमो, इसमें से भी हम देख लेते हैं कि इसमें कितनी रोज है। दोबारा मैं मेजर्स टेबल को क्लिक करूँगा, न्यू मेजर पे जाऊँगा तो कॉपी कर देंगे हम यहाँ पे। और अब मैं क्या करने वाला हूँ, यहाँ पे रादर देन इसको लेने के, ये जो मेरी डिस्टिंक्ट बेसिकली हमारी ये टेबल डेमो है, इसको हम यहाँ ले लेंगे। तो डिस्टिंक्ट टेबल डेमो मैंने यहाँ ले लिया है, यही नाम मैं यहाँ पे ही लिख लूँगा। ओके परफेक्ट, तो हम ओके कर देंगे। अब दोस्तों मैं क्या करूँगा, यहाँ पे सिंपल लेट सपोज एक कार्ड ले लेता हूँ। बेसिकली मुझे दो कार्ड चाहिए होंगे क्योंकि दो टेबल का काउंट लिया है हमने। तो एक और मैं कार्ड विजुअल यहाँ पे ले लूँगा। ओके परफेक्ट, यहाँ पे मेरे दो कार्ड विजुअल हो चुके हैं। ओके, अब मैं फर्स्ट कार्ड विजुअल में मैं क्या करने वाला हूँ, इसको थोड़ा सा स्ट्रेच कर लेते हैं हम। ओके, तो मैं सबसे पहले सेल्स डेटा टेबल में कितनी रोज थी उनका काउंट ले लूँगा। तो मेरी सेल्स डेटा टेबल में आप देख पा रहे हैं 998 रोज हैं। अगर मैं दूसरे अपने कार्ड विजुअल में अगर मैं डिस्टिंक्ट टेबल डेमो जो बनाई है इसको देखूं तो इसके अंदर फ्रेंड्स मेरे पास 996 रोज आई हैं। इसका मतलब हमारे पास डुप्लीकेट रोज थी, जो दो रोज थी हमारी सेल्स डेटा टेबल में वो DISTINCT function ने हटा दी हैं। वो अब डुप्लीकेट जो रोज थी वो उनको हटा दिया गया है और हमारे पास यूनिक कॉम्बिनेशन ऑफ रोज आ चुका है थ्रू दिस DISTINCT function. ये 996 रोज यूनिक कॉम्बिनेशन है, ऐसी रोज दोबारा बेसिकली इस टेबल में रिपीट नहीं हो रही है हमारी डिस्टिंक्ट टेबल डेमो में। तो ये एक एडवांटेज दोस्तों हुआ DISTINCT function यूज करने का कि हमारी डुप्लीकेट कॉम्बिन बेसिकली जो रोज का कॉम्बिनेशन था वो यूनिक आया, डुप्लीकेट रोज जो थी हमारी वो जा चुकी हैं। तो इस तरीके से हम अपनी बेसिकली मैं कह सकता हूँ एक एडवांटेज कह सकते हैं, एक यूटिलाइजेशन कह सकते हैं DISTINCT function का। फ्रेंड्स मुझे उम्मीद है आपको ये DISTINCT function का डेमो बेसिकली क्लियर हुआ होगा, आपको समझ आया होगा DISTINCT function का कॉन्सेप्ट। अगर आपका इस कॉन्सेप्ट से रिलेटेड कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में शेयर करें, मैं आंसर देने की कोशिश करूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद।